Hello friends, welcome to the world of knowledge AL-FATAH classes. मैं हूं आपका दोस्त आरिश अमीन। फ्रेंड्स, जैसा कि हम कक्षा 12 के बिहार भारतीय इतिहास के भाग 3 के सभी चैप्टर्स के Objective Questions की वीडियो सीरीज कर रहे हैं, जिसमें इसके पहले कि हमने 10 चैप्टर्स को कंप्लीट किया हुआ। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड है, या फिर आप किसी इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के हिस्ट्री के ट्वेल्थ क्लास के Objective Questions के वीडियो को आप देख सकते हैं। तो आज का हमारा चैप्टर फ्रेंड्स चैप्टर 11 विद्रोही और राज। विद्रोही और राज, इसमें अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन का जिक्र किया गया है। ये वीडियो जो Objective Question बनाया गया पूरे चैप्टर को निचोड़ कर बनाया गया। फ्रेंड्स, इस पूरे Objective Question को करने से आपके पूरे चैप्टर का रिवीजन हो जाएगा और साथ ही साथ एक अच्छी समझ बन जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बिना देरी करते हुए फ्रेंड्स चलते हैं हम वीडियो के Objective Questions की तरफ। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं हम चैप्टर 11 हिस्ट्री का विद्रोही और राज अठारह सौ सत्तावन का आंदोलन का प्रतिनिधित्व। तो आइए फ्रेंड्स बिना देरी करते हुए हम देखते हैं पहला सवाल, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का पहला सिपाही किसे कहा जाता है? ये है फ्रेंड्स, जैसा कि मैं 2 सेकंड का आपको वक्त दूंगा, 2 सेकंड के बाद मैं फिर इसका जवाब बताऊंगा। तो पहले आप प्रयास करें खुद से जवाब देने का, अगर नहीं आएगा तो फिर मैं इसका जवाब दूंगा। तो पहला सवाल अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का पहला सिपाही किसे माना जाता है? तो फ्रेंड्स आप जानते हैं मंगल पांडे। मंगल पांडे वो सिपाही थे जिन्होंने बैरकपुर छावनी, जो कि कलकत्ता में स्थित था, वहाँ से उन्होंने विद्रोह का ब्यूगल फूका था। अट्ठाईस मार्च, अट्ठाईस मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर छावनी के चौंतीसवें रेजिमेंट के सिपाही मंगल पांडे ने क्या किया था, इसका विरोध किया था अठारह सौ सत्तावन को, और उन्हें फांसी दे दी गई थी फ्रेंड्स। तो सबसे पहले सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? पहला option Mangal Pandey, option number B. 10 अप्रैल को उनको फांसी दी गई थी। दस अप्रैल, दस अप्रैल, दस अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को उनको क्या दे दिया गया था? फांसी दे गया था। और उन्होंने आंदोलन की शुरुआत कब की थी? 28 मार्च को शुरुआत की और 10 अप्रैल को उनको क्या दे दिया गया? फांसी दे दिया गया था। तो पहला सवाल का सही जवाब है मंगल पांडे। कानपुर में विद्रोही नेता, कानपुर में विद्रोही का नेता कौन थे? विद्रोही का नेता कौन थे ये बताना है फ्रेंड्स, जवाब दीजिए। तो कानपुर से विद्रोही के जो नेता थे वो कौन थे फ्रेंड्स? नाना साहिब। नाना साहिब जो है कानपुर से विद्रोही के नेता थे। खान बहादुर खान, ये कहाँ से थे फ्रेंड्स? तो खान बहादुर खान साहब जो थे वो बरेली से थे। बरेली से वो विद्रोही का नेतृत्व कर रहे थे, बरेली से। जबकि कुंवर सिंह कहाँ से कर रहे थे फ्रेंड्स? बिहार से। कुंवर सिंह बहत्तर, बहत्तर वर्ष की आयु में ये बिहार से नेतृत्व करते। और जो हजरत महल थी ये फ्रेंड्स कहाँ से? अवध, अवध, अवध से कर रही थी, अवध यानी कि लखनऊ से कर रही थी। तो यहाँ पे तीन पता है मैंने फ्रेंड्स, खान बहादुर खान बरेली से, हजरत महल अवध से यानी कि लखनऊ से, नाना साहेब कानपुर से और कुंवर सिंह वीर कुंवर सिंह बिहार से। चूंकि फ्रेंड्स विद्रोही और वो कहाँ से कर रहे थे लीड, वो सवाल पूछता है, तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, रानी लक्ष्मीबाई की चिता के पास किसने कहा था कि यहाँ सोई हुई, यहाँ सोई हुई महिला विद्रोहियों में एकमात्र मर्द थी? जो उसका एग्जैक्ट सेंटेंस था फ्रेंड्स, उन्होंने कहा था ये बात कि ये जो जितने भी लोग लड़े आंदोलन में, इस आंदोलन में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में, उसमें एकमात्र मर्द थी, वो कौन थी? वो थी रानी लक्ष्मीबाई। रानी लक्ष्मीबाई तो किसने कहा था फ्रेंड्स? तो ह्यूरोज ने कहा था। ह्यूरोज ही क्या कर रहा था? झांसी में आंदोलन का नेतृत्व करता, अंग्रेज की तरफ से आंदोलन का नेतृत्व कर रहा था और रानी लक्ष्मीबाई के अगेंस्ट में कर रहा था ह्यूरोज। और उसी ने यह बात कहा था, ये स्टेटमेंट दिया था कि यहाँ सोई हुई महिला विद्रोहियों में एकमात्र कौन थी? मर्द थी। अगला सवाल, द ग्रेट रिवॉल्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन है? द ग्रेट रिवॉल्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो जेम्स आउट्रम है। जेम्स आउट्रम ने द ग्रेट रिवॉल्ट नामक पुस्तक को क्या किया है? लिखा है। अगला सवाल है हमारा फ्रेंड, द गवर्नर जनरल, किस गवर्नर जनरल के शाम समय में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था? तो किसके गवर्नर जनरल के समय में हुआ था फ्रेंड्स? तो कैनिंग के, कैनिंग के गवर्नर जनरल के समय में हुआ था। आपको पता है कि भारत में जो कैनिंग थे ये पहला वायसराय बनता है। इसी के बाद 1858 में, 1858 में कानून बनता, एक कानून आता है जिसका नाम है चार्टर एक्ट 1858, और इसी चार्टर एक्ट के तहत कानून कैनिंग को क्या कर दिया जाता है? भारत का पहला वायसराय नियुक्त किया जाता है। तो वो कौन हो जाएगा? कैनिंग हो जाएगा। अगर आपसे मैं सवाल पूछूं कि प्रधानमंत्री कौन था उस समय ब्रिटेन का, ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो पामस्टन था। कौन था? पामस्टन।
पामस्टन समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था और उसी के समय पामस्टन के समय अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था। अगला सवाल अठारह सौ सत्तावन, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख नेता कौन थे? तो अभी मैंने बात किया फ्रेंड कुंवर सिंह। कुंवर सिंह जो आड़ा से थे, आड़ा जगदीशपुर आड़ा आरा से थे, वो बिहार के अठारह सौ सत्तावन के प्रमुख नेता थे। जबकि पीर अली खान जो थे वो अठारह सौ सत्तावन में पटना से नेतृत्व कर रहे थे। पटना से पटना से लीडिंग रोल कौन कर रहा था प्ले? तो पीर अली खान कर रहे थे। कुंवर सिंह कहाँ से कर रहे थे? तो बिहार से कर रहे थे, बिहार के आरा यानी कि जगदीशपुर। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आरंभ हुई, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कब आरंभ हुई फ्रेंड्स? तो मैंने आपको बताया अट्ठाईस मार्च, अट्ठाईस मार्च को मंगल पांडे ने विद्रोह किया और उनको 10 अप्रैल को क्या दे दिया गया? फांसी दे दिया। उसके बाद पूरा शहर, पूरा देश आग बबूला उठा। फाइनली दस मई, दस मई अठारह सौ अंठावन, दस मई, सॉरी, दस मई अठारह सौ सत्तावन, एटीन फिफ्टी सेवन, दस मई अठारह सौ सत्तावन को ये आंदोलन का ब्यूगल फूंक दिया गया और पूरे भारत में इस आंदोलन को आगे बढ़ाया गया। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number A, that is दस मई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा अठारह सौ सत्तावन के गदर को किसने क्रांति कहा था? अठारह सौ सत्तावन के गदर को किसने क्रांति कहा था? तो वो कौन है फ्रेंड जिसने क्रांति कहा था? वो कार्ल मार्क्स है। कार्ल मार्क्स ने अठारह सौ सत्तावन के गदर को क्या कहा है? क्रांति कह करके संबोधित किया। पटना में अठारह सौ सत्तावन का नेतृत्व किसने किया फ्रेंड्स? अभी मैंने बताया फ्रेंड्स, पीर अली जो एक पुस्तक विक्रेता थे, पुस्तक की दुकान चलाते थे, उन्होंने पटना से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था, पीर अली खान। आगे बात करेंगे फ्रेंड्स अठारह सौ सत्तावन के विद्रोहियों ने किसे भारत का सम्राट घोषित किया था? तो भारत का सम्राट क्या था? अंतिम मुगल बादशाह को, जिनका नाम था बहादुर शाह, बहादुर शाह जफर, बहादुर शाह जफर, इनको बहादुर शाह द्वितीय के नाम से जानते हैं फ्रेंड्स। तो जितने भी विद्रोही थे सब दिल्ली की तरफ गए और दिल्ली जाने के बाद उन्होंने क्या किया? बहादुर शाह जफर को अपना सम्राट घोषित किया था। अगला सवाल है फ्रेंड्स, किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारतीय स्वतंत्रता का प्रथम युद्ध माना है? किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारतीय स्वतंत्रता का प्रथम युद्ध माना? तो किसने माना फ्रेंड्स? कार्ल मार्क्स ने नहीं माना, अशोक मतलब V D Savarkar, V D Savarkar ने माना फ्रेंड्स। V D Savarkar ने अठारह सौ सत्तावन को प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के रूप में सबसे पहले इन्होंने ही कहा था कि अठारह सौ सत्तावन का युद्ध जो है वो क्या है, हमारे लिए प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति किसके नेतृत्व में लड़ा गया? तो अभी मैंने बताया फ्रेंड्स किसके नेतृत्व में लड़ा, बहादुर शाह जफर को सम्राट घोषित किया और इन्हीं के नेतृत्व में लड़ा गया था, बहादुर शाह जफर लीडर थे। इंग्लैंड के कौन से प्रमुख नेता ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह बताया था? तो वो कौन थे? बेंजामिन डिजरैली। बेंजामिन डिजरैली ने ही कहा था कि जो क्या है ये राष्ट्रीय विद्रोह है, राष्ट्रीय स्तर पर किया गया विद्रोह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को पूरे देश ने किया था, इसलिए इसको राष्ट्रीय विद्रोह बताया। अगला सवाल है लखनऊ, लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का संचालन किसने किया था? तो मैं बताया फ्रेंड्स बेगम हजरत महल ने कहाँ से किया था? लखनऊ से किया था। आपको याद होगा फ्रेंड्स कि अवध, अवध के ऊपर अठारह सौ, अठारह सौ पचपन छप्पन में कुशासन का आरोप लगा करके डलहौजी ने हड़प की नीति लागू कर करके क्या किया था, उनसे अवध छीन लिया था। इस अवध छीनने के बाद लखनऊ से उनकी वाजिद अली शाह की पत्नी ने बेगम हजरत महल ने वहाँ से आंदोलन का ब्यूगल फूका और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का संचालन किया, नेतृत्व किया। अगला सवाल अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर को देश निकाला देकर भेज दिया गया। कहाँ भेज दिया गया था फ्रेंड्स? वर्तमान म्यांमार, वर्तमान म्यांमार जिसको पहले क्या कहते थे, रंगून कहते थे, रंगून भेज दिया गया था। इसी को बर्मा भी कहता है, बर्मा, बर्मा, बर्मा कहें, रंगून कहें या म्यांमार, तो एक ही देश है जहाँ भेज दिया गया था बहादुर शाह जफर को, वहीं उनकी क्या हो गई, मृत्यु हो गई। अगला सवाल है the Indian war of independent अठारह सौ सत्तावन नामक पुस्तक का लेखक कौन था? तो वो कौन है फ्रेंड्स? तो V D Savarkar है। V D Savarkar ने इस किताब को लिखा अठारह सौ सत्तावन में। इसी में उन्होंने कहा था कि ये क्या है, हमारे देश का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम है। तो सटीक ऑप्शन है V D Savarkar. अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का तात्कालिक कारण क्या था? तो फ्रेंड्स आपको याद होगा तत्कालीन क्या था, पहले हम लोग क्या था, ब्राउन बेस बंदूक का इस्तेमाल करते थे अंग्रेजी सैनिक, जबकि नई न्यू इनफील्ड राइफल्स आई थी। न्यू इनफील्ड राइफल्स में क्या था, जो कारतूस का इस्तेमाल था उसमें चर्बी लगा हुआ कारतूस होता था, तो चर्बी लगा हुआ उसमें गाय और सुअर की चर्बी मिलाई गई थी, इस वजह से ना मुसलमान उसको यूज़ कर सकता था, ना ही हिंदू धर्म के लोग उसको यूज़ कर सकते थे, इसलिए चर्बी वाला कारतूस क्या था, तत्कालिक कारण था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का।
नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें जगदीशपुर के जगदीशपुर से जगदीशपुर के विद्रोही नेता कौन थे? तो हमने बात किया फ्रेंड्स अभी वीर कुंवर सिंह, जगदीशपुर बोले, आरा बोले या फिर बिहार बोले, तीनों के लिए ऑप्शन क्या जाएँगे? जगवीर कुंवर सिंह जाएँगे, वीर कुंवर सिंह। जबकि मौलवी अहमदुल्ला कहाँ से कर रहे थे फ्रेंड्स? तो मौलवी अहमदुल्ला कर रहे थे, मौलवी अहमदुल्ला शाह इनका पूरा नाम है, ये फैजाबाद से कर रहे थे, फैजाबाद, फैजाबाद से कर रहे थे मौलवी अहमदुल्ला शाह। जबकि तात्या टोपे जो है, तात्या टोपे कहाँ से कर रहे थे फ्रेंड्स? तो तात्या टोपे जो है ये आपको, ये जो तात्या टोपे हैं फ्रेंड्स, ये रानी लक्ष्मीबाई का सहयोग कर रहे थे। तो रानी लक्ष्मीबाई कहाँ से रहे थे? झांसी, झांसी, झांसी लड़ रही थी रानी लक्ष्मीबाई, तो वहाँ से ये सहयोग करते थे। नाना साहब तो आपको पता ही है, नाना साहब कहाँ से? तो कानपुर से कर रहे थे, कानपुर से नाना साहब इसका नेतृत्व कर रहे थे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का। बहुत इंपॉर्टेंट यह सवाल पूछा जाता है। देखिए फ्रेंड्स आ गया, कानपुर में, कानपुर में विद्रोही का नेतृत्व संभाला किसने संभाला है? तो नाना साहेब ने संभाला, नाना माहिब हो गया, साहेब हो जाएगा, नाना साहेब ने संभाला, नाना साहेब। और मौलवी अहमदुल्ला शाह ने कहाँ से किया था, किया था नेतृत्व? तो फैजाबाद से किया था। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, रानी लक्ष्मीबाई को किस नाम से जानते हैं? तो रानी लक्ष्मीबाई को मणिकर्णिका के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंड्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए रानी लक्ष्मीबाई के बचपन का नाम क्या था, रानी लक्ष्मीबाई के बचपन का नाम क्या था, कमेंट सेक्शन में बताइए मुझे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह इक्कीस, क्रांति के दमन के बाद कौन क्रांतिकारी नेता नेपाल भाग गए थे? तो नाना साहेब और बेगम हजरत महल दोनों ही क्या हो गए थे? क्रांति क्रांति होने के बाद कहाँ भाग गए थे? नेपाल भाग गए थे। तो इसका सटीक जवाब ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी। व्यपगत का सिद्धांत, व्यपगत का सिद्धांत, व्यपगत का सिद्धांत जो है जिसको हम डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स भी कहते हैं, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, जिसको आप आसान भाषा में हड़प की नीति भी कहते हैं, ये कौन लेकर के आया था फ्रेंड? तो डलहौजी लेकर के आया था। किससे संबंधित है? तो डलहौजी। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option number B is the correct option हो जाएगा। भारत में रेलवे लाइन की शुरुआत हुई थी, आपको पता है फ्रेंड, अठारह सौ तिरपन में बंबई से थाने तक पहला रेलवे चला था भारत का, और किसके शासनकाल में चला था? डलहौजी के शासनकाल में चला था, इसलिए सटीक ऑप्शन क्या हो जाएगा? अठारह सौ तिरपन हो जाएगा। रेलवे का जनक भी माना जाता है डलहौजी को। महारानी विक्टोरिया ने अपने घोषणा पत्र कब जारी किया? तो महारानी विक्टोरिया ने अठारह सौ अंठावन, आपको पता है फ्रेंड्स अठारह सौ सत्तावन की क्रांति चली, लगभग क्रांति चली, क्रांति चलने के बाद फाइनली अठारह सौ अंठावन में क्रांति को क्या कर दिया? अंग्रेजों ने दबा दिया। दबाने के बाद अंग्रेजी शासन रानी महारानी विक्टोरिया ने कहा कि भारत जो है, भारत के ऊपर से अब ईस्ट इंडिया कंपनी का, ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त हो जाएगा। अब जो क्राउन है, मतलब रानी का जो शासन है, वो डायरेक्ट रूप से रानी का शासन भारत के ऊपर होगा। भारत को पहली बार क्राउन के अधीन बताया गया और भारत को क्राउन का एक अभिन्न अंग बताया गया। तो इस तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी समाप्त हो गई और भारत के ऊपर डायरेक्ट क्राउन का शासन आ गया कब? अठारह सौ अंठावन से। तो इसका सटीक ऑप्शन क्या हो जाएगा फ्रेंड? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अठारह सौ अट्ठावन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहादुर शाह की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो बहादुर शाह को वहाँ कहाँ भेज दिया गया था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद रंगून भेज दिया गया था, जो वर्तमान में म्यांमार है, और वहीं बहादुर शाह की मृत्यु हो गई थी। बहादुर शाह के उत्तराधिकारी की हत्या किसने करवाई? किसने करवाया? तो फ्रेंड्स किसने कराया? हडसन ने कराया। हडसन ने ही दिल्ली से, दिल्ली में, दिल्ली में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को क्या किया था? दमन किया था, और उसने ही बहादुर शाह जफर के बेटों को मार दिया था और बहादुर शाह जफर को देश निकाला करके रंगून यानी कि म्यांमार भेज दिया था। तो अगला क्वेश्चन देखेंगे friends, question number twenty seven, Awadh में स्वतंत्रता सेनानियों का नेतृत्व किसने किया था? तो अवध से किसने किया था फ्रेंड्स? बार बार ये सवाल पूछा जाता है, तो बेगम हजरत महल ने किया था अवध से। खान बहादुर खान ने कहाँ से किया था? खान बहादुर खान ने किया था बरेली से, बरेली। खान बहादुर खान ने कहाँ था? किया था बरेली से। और बहादुर शाह द्वितीय, बहादुर शाह द्वितीय तो दिल्ली से कर रहे थे। तात्या टोपे क्या कर रहे थे फ्रेंड्स? तात्या टोपे रानी लक्ष्मीबाई का हेल्प कर रहे थे झांसी से, तो तात्या टोपे झांसी हो जाएगा। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई युद्ध करते हुए कहाँ मारी गई? तो रानी लक्ष्मीबाई झांसी जो है, झांसी की रानी यानी कि लक्ष्मीबाई युद्ध करते हुए ग्वालियर, ग्वालियर में मारी गई। और किसने, कौन करा था अंग्रेज का नेतृत्व करता कौन था? ह्यूरोज था। कौन था? ह्यूरोज था। और इसी ह्यूरोज ने कहा था कि यहाँ सोई हुई महिला सभी विद्रोहियों में एकमात्र कौन है? मर्द है। किसने भारत को एकमात्र भौगोलिक इकाई कहा है? किसने कहा है एकमात्र भौगोलिक इकाई? तो ऑप्शन देख लेते हैं इसका, कर्जन रिपन, तो इसका सटीक ऑप्शन होगा सोले। सोले ने कहा है एकमात्र इकाई। नेक्स्ट है poverty and un British rule in India किसने लिखा है? तो ये लिखा है दादा भाई नौरोजी ने। दादा भाई नौरोजी ने लिखा है। और दादा भाई नौरोजी ने ही इसी किताब में कहा था फ्रेंड्स, क्या कहा है इन्होंने? कहा है धन निष्कासन का सिद्धांत दिया है कि किस तरह से अंग्रेज जो है वो भारत का रुपया ब्रिटेन ले जा रहे हैं। इसी, इसी किताब में उन्होंने ये सिद्धांत दिया है कि भारत का सारा रुपया कहाँ जा रहा है? ब्रिटेन ले जाया जा रहा है।
आगे बात करते हैं next question question number thirty one, Rani Lakshmibai का जन्म कहाँ हुआ था? तो रानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ हुआ था? काशी में, और जबकि उनकी मृत्यु कहाँ हुई? ग्वालियर में, उनको हीरोज ने उनको उनका वध कर दिया था। अब बत्तीस की बात करें, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो हम बात कर चुके हैं कौन था फ्रेंड्स? पामस्टन। उस समय का ब्रिटेन का क्या था? प्रधानमंत्री था पामस्टन, पामस्टन था। सैनिक द्वारा प्रयोग में लाई जाने वाली राइफल का नाम क्या था फ्रेंड्स? तो अभी हमने बात किया था सैनिक जो पहले इस्तेमाल करते ब्राउन बेस राइफल थी, जबकि नई जो राइफल थी वो कौन सी थी? इनफील्ड राइफल थी, जिसमें चर्बी वाले कारतूस का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका सटीक ऑप्शन है option number A, Enfield rifle. Next question, Lucknow में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो लखनऊ से किसने किया था? बेगम हजरत महल। बार बार आता है फ्रेंड्स, अवध से या लखनऊ से किसने किया था? बेगम हजरत महल ने किया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? इसके पहले हम बात कर चुके हैं फ्रेंड्स, कौन था? लॉर्ड कैनिंग था गवर्नर जनरल, और यही भारत का पहला कौन है? वाइसराय भी है। अठारह सौ अठारह सौ अंठावन में रानी महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र आता है, उसके बाद भारत के गवर्नर जनरल को क्या बना दिया जाता है? वाइसराय बना दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे thirty six number question, Tatya Tope को फांसी कब दी गई? ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का सबसे अंतिम घटना है फ्रेंड्स, अठारह अप्रैल अठारह सौ उनसठ को तात्या टोपे को फांसी दे दी गई, और यहीं पे अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह है वो पूरी तरह से क्या हो गया? समाप्त हो गया, खत्म हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, झोंकन बाग जोगन बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था फ्रेंड्स? तो ये कहाँ हुआ था फ्रेंड्स? झांसी में हुआ था फ्रेंड्स। अगर फ्रेंड्स वीडियो हमारा पसंद आए, मेरा काम पसंद आए, तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपके एक लाइक करने से फ्रेंड्स हमें हौसला मिलता है, मदद मिलती है। तो फ्रेंड्स लाइक कीजिए, फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, अपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइएगा नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे, पढ़ाई करते रहें, ख्याल रखें अपना, टेक केयर, बाय बाय।